गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज आप उर्दू की किताब सफ़ा नंबर तीस पर मेरे साथ नज़म हाथी के कुछ सवालों के जवाबात देंगे। सबसे पहला सवाल जो है वो ये है, ये नज़म किसके बारे में है? ये नज़म हाथी के बारे में है। तो आज हम मिलके हाथी भी बनाएँगे और हाथी के बारे में और बहुत कुछ भी जानेंगे। दूसरा सवाल है, हाथी के हाथ कैसे होते हैं? हाथी के हाथ मोटे होते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे म ओ मो टे ए टे, मोटे। अब हम हाथी के हाथ लगाएँगे। उसके बाद सवाल है, हाथी की दुम कैसी होती है? हाथी की दुम हमने नज़म में पढ़ा था कि छोटी होती है तो यहाँ पे हम लिखेंगे छ ओ छो ट ई टी, छोटी। अब हम हाथी की दुम लगाएँगे और हाथी की दुम बहुत छोटी होती है। आप देख रहे हैं, और ये मैंने हाथी बनाने के लिए क्ले को यूज़ किया है। उसके बाद सवाल है, हाथी की नाक कैसी होती है? हाथी की नाक आपको पता है बहुत लंबी होती है और हमने नज़म में भी यही पढ़ा है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे लंबी, ल म ब ई बी, लंबी। तो अब हम हाथी की नाक लगाएँगे, लंबी, ठीक है। यहाँ पे अब हाथी की हमने नाक लगा दी। अगला सवाल है, हाथी की आँखें कैसी होती हैं? तो हाथी की आँखें गोल होती हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे गोल, ग ओ गो ल, गोल। अब हाथी की हम नाक, कान, आंख लगाएंगे। यहाँ पे हमने गोल सी एक आंख हाथी की लगा दी। उसके बाद अगला सवाल है, हाथी के कान कैसे होते हैं? हाथी के कान बड़े होते हैं, इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे ब, ड़, ए, बड़े। अब हम हाथी के कान लगाएंगे। और आपने देखा कैसे हमारा हाथी बन गया है, ये देखें। अब ये देखें, सबसे पहले हमने उसके हाथ लगाए, उसके बाद हमने उसकी छोटी सी दुम लगाई, उसके बाद हमने उसकी लंबी नाक लगाई, उसके बाद उसकी आंख और फिर हमने उसके बड़े बड़े कान लगाए। तो ये हमारा क्ले के साथ हाथी मुकम्मल हो गया। और उसके नाक और कान की वजह से वो मुनफरिद होता है। तो ओके बच्चों, अब आपको मुझे लग रहा है कि आपको हाथी के बारे में बहुत कुछ जानने को मिल गया। तो इसके साथ साथ आपने ये नज़म याद भी करनी है और अच्छे से उसकी खसूसियात को भी जहन में रखना है। खुदा हाफिज़, शुक्रिया।